स्वागत करता हूं आप सबों का थिंक सेंगुइन के इस यूट्यूब चैनल में। आप लोगों का काफ़ी रिक्वेस्ट था कि सर आप जो है किरण के कॉमन एरर का वीडियो डालिए, काफ़ी गर्ल्स भी हमें मैसेज किए थे, तो आज हम किरण के कॉमन एरर का ही वीडियो डाल रहे हैं और लेटेस्ट क्वेश्चंस को उठा रहे हैं। पर डे 20, 30, 40, 50 इस तरह से करते हुए हम जो एग्जाम आने वाले अपकमिंग सीजीएल के, उससे पहले हम इस चीज़ को कवर कर लेंगे। यहाँ पर केवल कवर ही नहीं करेंगे, लेकिन इसके जो अगर आउटपुट में बोलूँ दोस्तों तो डिटेल बताएंगे आपको, बहुत ज़्यादा डिटेल में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और आज के इस कॉमन एरर में आपके सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन है, आप पहले वीडियो को पॉज करके बनाइए, बनाने के बाद अगर नहीं बनेगा तो कंसेप्ट को सीखिए। इस वीडियो में हम 20 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आप अपने लक्ष्य को निर्धारित कीजिए और लगातार मेरे साथ मेहनत कीजिए। चलिए चौदह सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन से शुरू करते हैं और इसका पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप में मैं डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर लेना। क्वेश्चन क्या कहता है, the more harder you work the better it will be. यहाँ पर चार ऑप्शन है, कह रहे हैं इसमें से कौन से ऑप्शन में एरर है, कौन से ऑप्शन में गलती है। तो दोस्तों इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं, इसमें जो ऑप्शन नंबर ए है इसमें गलती है। अब आप कहिएगा सर आपको कैसे पता चला ऑप्शन नंबर ए में गलती है। दोस्तों देखिए ये जो है पैरेलल कंस्ट्रक्शन है, इसका मतलब the more harder you work the better it will be, यानी कि जब इस तरह जो काम, इस तरफ जो वर्क हो रहे हैं सेम टू सेम उसका रिजल्ट उस तरफ पड़ रहा है। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों, समझने लायक ये बात है कि देखिए यहाँ पर अगर आप गौर से देखिएगा तो हार्डर, हार्डर अपने आप में कंपैरेटिव बना दिया गया इसको, और इसके पहले मोर लगा दिया गया। इसका मतलब एक साथ दोस्तों क्या किया गया है, डबल कंपैरेटिव का यूज किया गया है। आप एक बात बताइए, किसी भी सेंटेंस में किसी चीज़ को एक साथ दो बार कंपेयर किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता है। तो दोस्तों इसमें एरर इसलिए है क्योंकि यहाँ पर किया गया यूज डबल कंपैरेटिव का। अब ये डबल कंपैरेटिव का कंसेप्ट क्या होता है ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ, ठीक है। दोस्तों अगर किसी भी सेंटेंस में अगर डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव यूज किया गया है तो वो सेंटेंस गलत है। चलिए एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं और आपको समझाते हैं इस चीज़ को लेकर। अगर मैं ऐसा लिखूं दोस्तों, this is this is this is a more safer route. अब एक चीज आप गौर से देखिए दोस्तों, यहां पर जो है सेफर अपने आप में कंपैरेटिव डिग्री है और मोर भी कंपैरिजन के लिए कंपैरेटिव डिग्री के साथ यूज किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर दो आपके क्या यूज हुए हैं, कंपैरेटिव यूज हुए हैं। इसलिए दोस्तों यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, मोर को डिलीट कर देना चाहिए, हमें केवल ऐसा लिखना चाहिए दिस इज सेफर रूट। ये चीज़ें आपको ध्यान में रहनी चाहिए दोस्तों। तो चलिए इसके सीड फैक्ट्स को मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में ये काम भी आएंगे। क्या है सीड फैक्ट्स दोस्तों, समझने की कोशिश आप कीजिएगा। हम यहाँ पर उस चीज़ को एक्सप्लेन कर रहे हैं, थोड़ा सा जूम करके आप इसे उतार भी लीजिएगा। दोस्तों एक बात समझिए कि अगर दो एडजेक्टिव दोस्तों कंबाइंड है एंड के साथ, याद रखिएगा अगर टू एडजेक्टिव्स किसके कंबाइन है, टू एडजेक्टिव अगर दोस्तों एंड के साथ कंबाइन है तो हम लोग दोस्तों उसी प्रकार का डिग्री यूज करते हैं जो पहले वाले में यूज किया गया, उसी सेम डिग्री को हम सेकंड वाले में भी यूज करते हैं। जैसे कि एग्जांपल से समझिए, अगर हम ऐसा बोलते हैं he is the strongest and tallest, इधर लिख देता हूं tallest boy in the class. दोस्तों अब यहां पर देखिए, यहां पर दो दो आपके एडजेक्टिव जो है किससे जुड़े हुए हैं, एंड से जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों यहां पर जब दो दो एडजेक्टिव एंड से जुड़े हुए हैं और हम इसको यूज करते हैं किस चीज के लिए, कुछ कंपैरिजन के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो जो डिग्री यहाँ पर हमने यूज किया है, अगर यहाँ पर हम पॉजिटिव यूज करेंगे तो यहाँ पर भी एंड के बाद पॉजिटिव डिग्री ही आएगा। अगर यहाँ पर हम कंपैरेटिव डिग्री यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर भी एंड के बाद कंपैरेटिव भी आएगा। अगर यहाँ पर हम सुपरलेटिव डिग्री यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर भी एंड के बाद सुपरलेटिव डिग्री ही आने हैं दोस्तों। यहाँ पर भी देखिए हमने सुपरलेटिव डिग्री यूज किया, यहाँ पर भी हमने सुपरलेटिव डिग्री यूज किया। ये चीज़ें याद रखिएगा कि अगर दो एडजेक्टिव एंड से कनेक्टेड हो तो जिस प्रकार का एंड से पहले आप डिग्री यूज कर रहे हैं उसी प्रकार के एंड के बाद भी आप डिग्री यूज करेंगे। इसके अलावा दोस्तों एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूं कि अगर सेंटेंस में अगर आप वन ऑफ कहीं पर भी यूज देखें, समझ लीजिएगा इस बात को, उसके बाद अगर हम डिग्री का इस्तेमाल करेंगे तो वो सुपरलेटिव डिग्री होगा। और एक बात और, उसके पहले द आना अनिवार्य है। सुपरलेटिव डिग्री होने के बाद दोस्तों नाउन प्लुरल में होगा और वर्ब किस में होगा दोस्तों, सिंगुलर में। इस स्ट्रक्चर को दिमाग में छाप लेना, आपको आगे क्वेश्चन मिलेगा। ओके, और एक बात और दोस्तों जो बताना मैं आपको चाहता हूं कि आप केवल और केवल अगर एरर पढ़े हुए गलती हो रहा तो प्रीवियस ईयर एरर पे ध्यान दीजिए, उसका नोट्स बनाइए, डिटेल में पढ़िए, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आने हैं। चलिए आगे अब चर्चा करते हैं दोस्तों। आज का हमारा सीट फैक्ट्स यही था, तो आगे हम डिस्कशन कर लेते हैं, थोड़ा सा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए थोड़ा सा इसको छोटा कर देते हैं। अब देखिए 1440 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि I will spend my rest of remaining life in my native village. देखिए ये एकदम बेवकूफ़ी वाली बात है, अब जो बच्चा नॉर्मल भी होगा वो भी समझ जाएगा। देखिए एक बात बताइए, रेस्ट का मतलब क्या हुआ, बचा हुआ, और रिमेनिंग का मतलब क्या होता है, बचा हुआ। तो दोस्तों यहाँ रेस्ट और रिमेनिंग एक साथ क्यों यूज करें, आप तो या तो रिमेनिंग यूज कर दीजिए, नहीं तो रेस्ट यूज कीजिए, जब बात एक ही बता रहे हैं आप। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आ जाता है वर्ड और स्लैंग का कंसेप्ट कि एक साथ जो चीज़ का सेम मीनिंग होता है उसको बार बार यूज किया जाता है। अभी मैं आपको बताऊंगा इसमें दोस्तों गलती कहाँ है, माई रेस्ट ऑफ रिमेनिंग। या तो आप रिमेनिंग लिख दीजिए, I will spend my remaining life in my native village, या आप ऐसा लिख दीजिए my rest life in my native village. ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों 1440 में ए में एरर है। और दोस्तों अब आगे की सीट फैक्ट्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको किन किन बातों पर विशेष करके ध्यान रखने हैं। ये सीट फैक्ट्स आप ध्यान में रखिएगा। चलिए दोस्तों, चलिए सीट फैक्ट्स को हम कवर करते हैं थोड़ा सा और जूमिंग इन करके। एक मिनट दोस्तों। दोस्तों देखिए, जब कभी सेंटेंस में ना आप एक बात ध्यान रखिएगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि कई बार ना हम लोग सेंटेंस में ना फाइनल कंक्लूजन भी देखते हैं। इसको मैं आपको समझा रहा हूं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। देखिए कंक्लूजन का मतलब क्या होता है कि फाइनल किसी मुद्दे पे पहुंचने के बाद उसका निष्कर्ष, यानी कि फाइनल होता है तभी जाके कंक्लूजन निकलता है।
अब एक बात बताइए, दोनों शब्द इस्तेमाल करना कितना बेवकूफ़ी है, क्योंकि कंक्लूजन हमेशा फाइनल होता है और इसके साथ फाइनल लगाकर आप क्या मतलब स्पष्ट करना चाहते हैं। दोस्तों याद रखिएगा, कभी भी फाइनल कंक्लूजन ना लिखे, या तो फाइनल लिखे नहीं तो कंक्लूजन लिखे, क्योंकि डबल इसमें आपका हो जाता है, रिडंडेंट हो जाता है, ये जरूरी नहीं है लिखना। जैसे कि एग्जाम्पल भी मैं आपको बता सकता हूं, जैसे देखिए each research research group each research group came to came to a similar similar final conclusion final conclusion. दोस्तों देखिए आपको इसमें पता चलेगा कि यार इसमें तो कोई एरर नहीं है, टिक लगा के चलाइएगा, लेकिन दोस्तों कंक्लूजन का मतलब ही होता है फाइनल, तो उसके पहले फाइनल लगाकर कोई आवश्यकता पूर्ति नहीं होती, इसलिए दोस्तों इसके इस पार्ट में गलती है, आप फाइनल को हटा दीजिए, केवल और केवल कंक्लूजन को रहने दीजिए। एक पॉइंट आप नोट आउट कीजिएगा दोस्तों, रीजन because कभी भी नहीं लिखा जाता है, ये गलत है। अब क्यों ऐसा है? देखिए because जब ही पर स्पष्ट होता है, इसका मतलब किसी ना किसी रीजन के कारण, कोई कारण होता है because, और रीजन का मतलब भी कारण होता है। याद रखिएगा, आप रीजन और because को एक साथ स्पष्टीकरण ना करें, ना यूज करें, आप या तो ऐसे इस्तेमाल करें रीजन वाई। एक एग्जाम्पल देखिए, this is this is the reason, this is the reason why he does not, he does not come. यही कारण है जिससे वो नहीं आया, यही कारण है, क्योंकि रीजन और because एक साथ इस्तेमाल नहीं। एक पॉइंट और मैं आपको नोट कराना चाहता हूं कि कभी भी स्टडी और एक मिनट दोस्तों देखिए, कभी भी स्टडी और रूम आप साथ यूज नहीं करना, क्योंकि स्टडी का मतलब ही होता है जिस रूम में आप पढ़ते हो, तो ये आपका गलत हो जाएगा। इसके अलावा कुछ पॉइंट मैं आपको और बताने जा रहा हूं जो आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे। कभी भी कजन और ब्रदर यूज मत कीजिएगा, ये सेंटेंस गलत होगा। कजन डायरेक्ट यूज कीजिए, कजन का मतलब ही होता है चचेरा, फुफेरा, ममेरा भाई, तो ब्रदर यूज करके इसको क्यों सुपरफ्लस बना रहे हैं। तो दोस्तों चलिए ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, निश्चित रूप से आएंगे। और आप विश्वास कीजिए जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये अल्टीमेट है, अपने आप में बेस्ट है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अगर बीस ही कॉमन एरर करेंगे, सबका डिटेल एनालिसिस करेंगे, और आपको मैं कहूँगा कि जो जो मैं पॉइंट आपको बता रहा हूँ प्लीज़ उसको नोट डाउन कीजिए। देखिए ये सीजीएल टीयर टू में या टायर टू में 2022 में लेटेस्ट क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए अभी सीजीएल में एक चीज़ देखा जा रहा है कि वर्ड का एसोसिएशन पे क्वेश्चन बहुत पूछते हैं, लोग भागते किसके पीछे हैं? ग्रामर के पीछे, जिससे वो एरर में गलतियां कर बैठते हैं। चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। We yet have time to catch the bus. देखिए यहाँ पर जो एरर है इसमें हमको लगता है फर्स्ट में, सॉरी फोर्थ में एरर है। अब फोर्थ में मैंने एरर कैसे पकड़ा, तो देखिए यहाँ पर जो वाक्य है यह स्पष्ट कर रहा है कि हमारे पास अभी भी समय है ट्रेन सॉरी बस को पकड़ने के लिए, अभी भी टाइम है हम लोगों के पास। तो यहाँ पर येट का इस्तेमाल नहीं हो सकता, क्योंकि येट इस चीज़ को नहीं दिखाता, क्योंकि ये यहाँ पर जो सेंस बन रहा है इस सेंटेंस में पॉजिटिव सेंस बन रहा है, बट येट का अर्थ है निगेटिव सेंस को बनाना। तो चलिए मैं आपको ये पहले समझाता हूँ कि येट और स्टिल में क्या अंतर है, आपको येट भी बताऊंगा और येट और स्टिल में क्यों सिट फैक्ट्स में आपको बोल रहा हूँ, इस चीज़ को समझिएगा आपको ऑटोमेटिकली येट एंड स्टिल। देखिए दोस्तों एक बात मैं आपको बताता हूँ, मैं इसको थोड़ा जूम करके बताना चाहूँगा इस रीज़न में, ठीक है, क्योंकि मेरे पास तो डिजिटल बोर्ड है नहीं जिससे मैं आपको बताऊँ, ठीक है। चलिए देखिए येट और स्टिल में हम आज फाइट करवा देते हैं, दोनों में कौन जीतेगा। देखिए सबसे पहली नंबर दोस्तों, येट जो है इसका इस्तेमाल निगेटिव सेंस में होता है, ओके, और स्टिल का जो इस्तेमाल होता है पॉजिटिव सेंस में होता है, ओके, बहुत ज़्यादातर एटी परसेंट, ओके। और दोस्तों येट का मतलब अभी मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, दोनों समझिए, निगेटिव और पॉजिटिव। दोस्तों स्टिल का मतलब क्या होता है, देखिए स्टिल का मतलब ये होता है दोस्तों कि अभी भी, ठीक है, स्टिल का मतलब अभी भी, यानी कि अभी भी उसमें थोड़ा सा मेहनत बाकी है। येट का मतलब होता है कि जो हम एक्सपेक्ट किए थे वो अभी नहीं हो रहा है। जैसे देखिए आ, हम एक्सपेक्ट किए थे कि बारिश होगा, जैसे it is not raining yet, not raining yet, हमने ये मतलब एक्सपेक्ट किया कि बारिश होगा लेकिन बारिश नहीं हुआ, अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, ओके। और स्टिल का मतलब ये हुआ कि दोस्तों अभी भी ऐसा चीज हो रहा है, जैसे कि एग्जांपल देखिए, he still still lives far away, अभी भी मतलब जहां उसको देखे थे अभी भी वहीं रहता है, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया कि येट और स्टिल के बीच में क्या अंतर है दोस्तों, ये चीजें आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। येट का जो है निगेटिव सेंस में इस्तेमाल होता है और स्टिल का दोस्तों पॉजिटिव सेंस में इस्तेमाल होता है। येट का मतलब होता है कि जो हम एक्सपेक्ट किए थे वैसा काम नहीं हुआ या अभी वो होना बाकी है, और स्टिल का मतलब होता है पॉजिटिव सेंस में इस्तेमाल होता है दोस्तों, ठीक है। चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट की ओर आगे बढ़ते हैं, आपको ये चीजें समझना चाहिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। अब आगे बढ़ते हैं, जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है उसकी ओर। तो यहाँ पर क्या लगना चाहिए था, यहाँ पर लगना चाहिए we still, हमारे पास अभी भी समय है, हम बस को पकड़ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए चौदह सौ बयालीस ही है, इकतालीस के बाद बयालीस ही है ना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहता है, ध्यान से समझिएगा इस बात को। कह रहा है कि this dog seems to be very ferocious, बड़ा खूंखार लगता है, अदरवाइज it is harmless. ओ यहाँ पर देखिए, यहाँ पर गलती है, यहाँ पर आप सेंटेंस जब पढ़िएगा तो अदरवाइज यहाँ पर सूट नहीं करता है। अदरवाइज कब हम इस्तेमाल करते हैं कि भाई अगर तुम काम नहीं करोगे तो ऐसा हो जाएगा, अदरवाइज ये काम कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर अदरवाइज बिल्कुल सूट नहीं करता है, क्योंकि एक सेंटेंस जो है दूसरे सेंटेंस को कंट्रास्ट दे रहा है, समझिएगा बात को। मतलब कुत्ता फिरोसियस है, खूंखार है, लेकिन हार्मलेस है, ये हार्म नहीं करता किसी को। तो यहाँ पर मुझे जहाँ, जो जहाँ तक लगता है कि इसमें जो एरर है दोस्तों अदरवाइज में होना चाहिए, क्योंकि अदरवाइज यहाँ सूटेबल नहीं है, यहाँ पर बट लगना चाहिए। बट क्यों लगना चाहिए, क्योंकि आप रिजल्ट बता रहे हैं, लेकिन हाँ ठीक है, मतलब वो गुस्सा तो था लेकिन किसी को चोट नहीं पहुंचाया, लेकिन अदरवाइज गुस्सा था अदरवाइज चोट पहुंचा देता, मतलब ऐसा कुछ सेंस बनता है, ओके। या हम, हमें गुस्सा नहीं आया अदरवाइज नहीं तो उसको हम ठोठी दबा देते। तो आप समझ रहे हैं ना इस बात को, तो कहाँ पर यूज होता है ये ज़्यादा डिटेल एक्सप्लेन करने की बातें नहीं है। चलिए चौदह सौ तैंतालीस नंबर में हम लोग आते हैं। देखिए इस चीज़ को समझते हैं। This renowned, renowned का मतलब प्रसिद्ध होता है, popular university provide research opportunities for students. देखिए इसमें बच्चा भी बता सकता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर एक सिंगल यूनिवर्सिटी की बात की गई है तो सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी क्या आएगा, सिंगुलर आएगा। यहाँ पर प्रोवाइड के बदले प्रोवाइड्स होना चाहिए। ओके, देखिए इसमें सभी बच्चे इसका आंसर दे दिए होंगे देखकर ही, इसमें कहीं से कोई शक नहीं हुआ होगा। नेक्स्ट की ओर मूव ऑन करते हैं 1444 पे। और दोस्तों इसमें जो है आपका है the strain caused by the difficulties and anxieties were more than she could bear. इसमें एक बात करें, स्ट्रेन की बात की जा रही है, डिफिकल्टीज के बारे में बात की जा रही है कि जितना सह सकती थी उससे ज़्यादा, ठीक है, एंजाइटीज। तो यहाँ पर देखिए अब आपको समझना पड़ेगा कि आप देखिए यहाँ पर द डिफिकल्टीज और एंजाइटी सही है, ये गलत नहीं है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मिस्टेक है। यहाँ पर स्ट्रेन क्या है, सब्जेक्ट है, और the strain जब हम यूज किए गए हैं तो यहाँ पर देखिए द स्ट्रेन काउज बाय, जो यहाँ पर स्ट्रेन के हिसाब से यहाँ पर जब आप देखेंगे तो यहाँ पर ये वर्ब इस्तेमाल हुआ है। इसका मतलब स्ट्रेन और स्ट्रेस ये दोनों के दोनों आपके अनकाउंटेबल नाउन में आते हैं, और अनकाउंटेबल नाउन में आते हैं तो इसको सिंगुलर ट्रीट किया जाएगा। जब सिंगुलर ट्रीट किया जाएगा तो in that sense we have to use here was, यहाँ पर वाज का इस्तेमाल होना चाहिए था, बट दे यूज वेर या वर, तो यहाँ पर ये दो में एरर है, ये ध्यान में रखिएगा। अनकाउंटेबल नाउन को हम लोग सिंगुलर ट्रीट करते हैं। ओके, अब 1445 पे हम आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आपको समझाने की कोशिश भी करूंगा। हालांकि यहाँ पर दो एरर है, लेकिन जो एक ही एरर को बताया गया है किरण के इस किताब में, लेकिन दो एरर यहाँ पर मुझे लगता है, आप लोग बताइएगा कमेंट में कि क्या एरर हो सकता है। The girl lay down on the bed besides her mother and went to sleep. मतलब uh, यहाँ पर ऐसा सेंस दे रहा है कि मतलब माँ के बगल में वो ले डाउन थी, सोई हुई थी, और इसके अलावा उसके बिसाइड्स देखिए यहाँ पर आप समझिएगा, यहाँ पर एक छोटा सा मिस्टेक किया गया, हम इसको डिटेल एक्सप्लेन नहीं करेंगे। देखिए बिसाइड और बिसाइड्स में आपको अंतर बता रहे हैं, ठीक है। <clears throat> देखिए बिसाइड का मतलब क्या होता है, बगल में, ओके, यस, इसमें एस लगा लीजिएगा बिसाइड्स में, ठीक है। इसका मतलब होता है बगल में, she is sitting beside me. और दोस्तों बिसाइड्स के मतलब क्या होता है, यहाँ पर होता है के अलावा, बिसाइड्स ऑफ this. तो यहाँ पर तो के अलावा का सेंस नहीं बन रहा है, यहाँ पर बेड पे ले डाउन करिए, किसके बगल में, किसके से सटकर, तो अपने माँ से सटकर। तो यहाँ पर बिसाइड यूज होना चाहिए, ना कि besides. But still error exist कि यहाँ पर जो है बेड जो है दोस्तों ध्यान से समझिएगा, इस चीज़ को आगे एक्सप्लेन करूंगा कि चाहे आप स्कूल की आर्टिकल्स एरर हमें यहाँ लगता है, क्योंकि यहाँ पर वो सोने के लिए गई है, स्लीपिंग करना, बेड पे क्या काम करना है, सोने का। यहाँ पर ऑन the bed होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर इसको नहीं दिया गया। आप इस चीज़ को बताइएगा कमेंट में। हालांकि इसमें ये दो नंबर में एरर है, बिसाइड्स हर मदर नहीं, बिसाइड हर मदर होगा, ठीक है। लेकिन मुझे एक एरर और लगता है ऑन the bed. इसमें क्यों एरर लगता है, क्योंकि देखो जो बेड होता है वहां पर हमारा काम है विश्राम करना या सोना, और यहाँ पर भी लड़की का वही सेंस बन रहा है, विश्राम करना या सोने का। तो आपको पता है जब हम ओमिशन ऑफ आर्टिकल पढ़ते हैं तो उसमें चाहे स्कूल की बात करें, चाहे कॉलेज की बात करें, चाहे दोस्तों चर्च की बात करें, चाहे टेंपल की बात करें, चाहे मार्केट की बात करें, चाहे प्रिजन या आपके साथ मैं बेड की बात करूं, अगर इसका यही उद्देश्य है जो सोने या उठने बैठने, जैसे जेल में क्या है कि कैदी को रखा जाता है, स्कूल में पढ़ा जाता है, पढ़ाया जाता है, अगर वही उद्देश्य है तो उसमें आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता, खास करके द नहीं लगता, लेकिन उद्देश्य अगर अलग है तो द का इस्तेमाल होता है। इसी सेंस को लेकर मैं फर्स्ट नंबर पर भी सोच रहा था। आप इसके बारे में क्या ख्याल है आप बताइएगा, लेकिन जो मोटा एरर है वो दो नंबर है, इसलिए 1445 के दो के साथ मैं जाना चाहूँगा। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं 1446 पे। अब ये 1446 में क्या कह रहा है, ध्यान से सुनिएगा। कह रहा है कि he went to the bed with a slight fever, उसको स्लाइट फीवर था, उससे वो बेड पे चली गई। तो यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर तो सरासर एरर है इसमें दो नंबर में, क्योंकि यहाँ पर बेड का पर्पस क्या है आपको मैंने शुरू में बताया था, चाहे स्कूल हो चाहे कॉलेज हो, इस सीट फैक्ट में लिख लीजिएगा, चाहे स्कूल हो चाहे कॉलेज हो, चाहे गिरजाघर हो, चाहे टेम्पल हो, चाहे मॉस्क्यू हो या मार्केट हो या बेड हो दोस्तों, या प्रिजन हो, इन सबों का अगर जो उद्देश्य है, अगर उसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए काम किया जाता है तो उसमें द आर्टिकल्स नहीं लगते, लेकिन उद्देश्य अगर अलग हो जाता है द लगता है। लेकिन यहाँ पर जो है बेड पे चली गई, उद्देश्य होगा उसका विश्राम करने का, तो यहाँ पर टू द बेड नहीं लगना चाहिए। और एक इसमें आप यूँ समझिए कि यहाँ पर जो है ना टू द बेड सूटेबल भी नहीं लगता, सिर्फ टू बेड लगाइए, अच्छा रहेगा। ओके, नेक्स्ट की बात हम लोग करते हैं चार चौदह सौ सैंतालीस नंबर पे। देखिए आगे बात किया जा रहा है कि have you ever spoke to anyone about your problems. दोस्तों यहाँ पर आ, आप नॉर्मल एरर पकड़ सकते हैं। देखिए स्पीक वर्ब का पहला रूप है, स्पोक वर्ब का दूसरा रूप है और स्पोकन दोस्तों है तीसरा रूप। ये we one है, ये we to है और ये we three है। ओके, तो यहाँ पर आप गौर से देखिएगा तो हैव you, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इंट्रोगेटिव स्ट्रक्चर है, तो have has plus subject plus verb का तीसरा रूप आता है। तो यहाँ पर लेकिन वर्ब का दूसरा रूप इस्तेमाल किया गया जो कि गलत है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर एवर स्पोकन इनको यूज करना चाहिए था, इसलिए पार्ट नंबर ए में चौदह सौ सैंतालीस का क्या है दोस्तों गलती है। देखिए वीडियो लंबा खींचाएगा, नो प्रॉब्लम, बट यहाँ पर दोस्तों क्या है कि हम आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं, सीट फैक्ट्स भी आपको बता रहे हैं, ये सबसे बड़ी अहम बात है। ओके दोस्तों, तो चलिए चर्चा करते हैं नेक्स्ट हमारा चौदह सौ अड़तालीस नंबर जो क्वेश्चन है इस पे लेकर हम डिटेल एक थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ये रहा आपका, हाँ एक मिनट दोस्तों। Okay, the city turn out to be very different to what he had expected. दोस्तों इस सेंटेंस को पढ़िए, इस सेंटेंस में गलती है कि मतलब यहाँ पर कुछ ऐसा चर्चा कर रहे हैं कि जो एक्सपेक्ट किया गया था उससे सिटी कुछ अलग है, कुछ अलग है, different from what he had expected, जैसे you are different from what we have expected. तो यहाँ पर जो देखिएगा गौर से, तो यहाँ पर दोस्तों एरर है वो है चार नंबर में, डिफरेंट टू गलत है। क्यों गलत है? यहाँ पर फ्रॉम आना चाहिए, से बात किया जा रहा है, कुछ मतलब एक्सपेक्टेशन से अलग है, तो यहाँ पर फ्रॉम प्रीपोजिशन का यूज होना चाहिए था, इसलिए इसमें छोटा एरर था, आप इस पर विशेष ध्यान ना दें। यहाँ पर आते चौदह सौ उनचास में, इसमें देखते हैं क्या एरर है। Your name precedes before mine in the list. देखिए यहाँ पर जो है ना दोस्तों, यहाँ पर मुझे लगता है कि प्रीसीड्स जो है यहाँ पर बिफोर रिडंडेंट है, Your name precedes mine in the list, यहाँ पर इसका इस्तेमाल सही से नहीं किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रीसीड्स बिफोर आपका रिडंडेंट है, ओके, इसके जगह कुछ और इस्तेमाल हो सकता था। तो यहाँ पर चौदह सौ उनचास में तीन नंबर एरर है और इसमें ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ओके। जो इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको बोलता भी चलूंगा। अब चौदह सौ पचास नंबर पे हम आते हैं और इसीलिए हम उसको डिटेल एक्सप्लेन भी नहीं करना चाहते हैं। अब जो इंपॉर्टेंट है कि जिससे क्वेश्चन फंस सकता है, जैसे देखिए इसमें देखिएगा गौर से, तो आप जब इसमें बहुत अच्छे से देखिएगा दोस्तों तो आपको कुछ यहाँ पर दिखेगा कि you should avail this opportunity to demonstrate your skills. यहाँ पर दोस्तों अवेल का मतलब क्या होता है कि पकड़ना, बेनिफिट लेना, इस अपॉर्चुनिटी का, इस अवसर का बेनिफिट तुमको लेना चाहिए अपना स्किल्स दिखाने के लिए। बट प्रॉब्लम एग्जिस्ट here कि यहाँ पर जो है ना एवेल को हम अगर ट्रांजिटिव वर्ब की तरह इस्तेमाल कर लेते हैं यहाँ पर, तो इसके बाद ऑब्जेक्ट आना चाहिए। लेकिन यहाँ पर देखिए एक बात देखिए, यहाँ पर जो है एवेल के बाद ऑब्जेक्ट तो है नहीं, तो जब ऑब्जेक्ट नहीं है या इस तरह से इस्तेमाल करने में नहीं हमको दिख रहा है तो इसमें दोस्तों इसके नंबर तीन नंबर में गलती है। याद रखिएगा कि जब कभी अगर हम ट्रांजिटिव वर्ब की बात करते हैं, ये जितने भी आपको दिख रहे हैं ये वर्ब जो है ये अपने बाद या तो ट्रांजिटिव वर्ब है तो ऑब्जेक्ट लेता है, नहीं तो ऑब्जेक्ट अगर पूर्ति नहीं हो रही है तो हम लोग रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को लिखकर इसके काम को बना देते हैं, ओके। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर एवेल के बाद your self का इस्तेमाल होना चाहिए, ऐसा कुछ मुझे लग रहा है। You should avail yourself this opportunity to demonstrate your skill. यहाँ पर यह गलती है चौदह सौ पचास के तीन में। और आपको कुछ शब्द बता रहा हूँ, याद आपको ध्यान रखना पड़ेगा, चाहे हर्ट का इस्तेमाल है किसी सेंटेंस में, चीट का इस्तेमाल किया गया है, या प्राइड का इस्तेमाल किया गया है, उसके बाद प्रोस्ट्रेट, प्रोस्ट्रेट का इस्तेमाल किया गया, तो इसके ये सारे के सारे ट्रांजिटिव वर्ब के रूप में काम करता है। तो अपने बाद ये ऑब्जेक्ट लेता है। अगर ऑब्जेक्ट नहीं है तो ऑब्जेक्ट को फुलफिल करने के लिए हम लोग रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को यूज करते हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं चौदह सौ इक्यावन नंबर पे बात करते हैं। इस चौदह सौ इक्यावन नंबर में क्या कह रहा है कि the manager took him at task for his negligence. तो दोस्तों यहाँ पर एरर है, गलती हो गया यहाँ पर। यहाँ पर गलती क्या हुआ कि यहाँ पर फ्रेज का एरर है, ठीक है। यहाँ पर टुक हिम एट टास्क नहीं, टू टास्क होना। देखिए टैक समवन टू टास्क का मतलब होता है, ध्यान रखिएगा, टैक समवन टू टास्क का मतलब होता है किसी को डांटना, टैक समवन टू टास्क, ठीक है। इसका मतलब होता है दोस्तों किसी को चाइट करना, फटकारना। तो यहाँ पर मैनेजर क्या किया है, उसको उसके जो ध्यान नहीं देता था, निगलेक्ट कर देता था चीज़ों को, नेग्लिजेंसी, नेग्लिजेंस के कारण उसको क्या किया गया, फटकारा गया है। तो यहाँ पर तीन नंबर में दोस्तों उत्तर नंबर तीन आपका गलत है। अब चौदह सौ बावन नंबर पे कहाँ गया भाई, चौदह सौ बावन ये रहा, ठीक है। देखिए चौदह सौ बावन नंबर पे हम लोग आते हैं, लेकिन दोस्तों हम आज इतना ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट किसी वीडियो में हम और को कवर करेंगे, क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा वीडियो लंबा हो गया तो बच्चे कहते हैं थोड़ा थोड़ा सर थोड़ा छोटा छोटा वीडियो बनाओ। तो यार अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा, जो भी रूल्स मैंने आपको बताया उसको ध्यान में रखिएगा, और बहुत सारी चीज़ें हम लोग चर्चा करेंगे, अभी काफ़ी सारी चीज़ जानना है, इसलिए कहता हूँ डिटेल में पढ़ो, इतना डिटेल जरूरी है, ठीक है। Thank you very much. अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इसके अलावा शेयर भी कीजिएगा, और आप चाहते हैं कि पर डे पचास कराऊँ, इसके लिए दोस्तों वीडियो को शेयर कीजिए।